मुझे पता है तुम्हें वो जॉब चाहिए, मुझे पता है तुम वो मेडिकल एग्ज़ाम क्लियर करना चाहते हो, मुझे पता है तुम वो गवर्नमेंट एग्ज़ाम क्लियर करना चाहते हो, मुझे पता है तुम वो जॉब लेना चाहते हो, मुझे पता है तुम वो घर लेना चाहते हो, वो गाड़ी लेना चाहते हो, I know. और मुझे ये भी पता है कि तुम लोग बदलना चाहते हो, बट तुम्हें ऐसा लगता है तुम कहीं फंस गए हो, तुम कहीं स्टक कर गए हो। हर रोज़ दिन चढ़ता है एंड तुम उसी घिसी पिटी सोच के साथ अपना दिन शुरू करते हो कि आज भी वही सब होगा, मेरी ज़िंदगी कहीं नहीं पहुंच रही, मैं कहीं नहीं पहुंच पा रहा या पा रही, मेरी लाइफ बहुत बोरिंग है, बाकी सब इतने मज़े कर रहे हैं, बाकी सब अपनी लाइफ जी रहे हैं, बाकी सब इंटरनेशनल टूर्स पे जा रहे हैं, बट मैं यहाँ बैठा हूँ with a future plan in my mind, but मुझे पता नहीं है कि how I will achieve it and when I will achieve it. But मैं दूसरों को देख देख के अपनी लाइफ कंपेयर कर करके उनके साथ अपना आज भी ख़राब कर रहा हूँ। Hey everyone, welcome back to my channel. So मैं हूँ Isha rajput एंड आप सबका स्वागत है मेरी इस ब्यूटीफुल यूट्यूब कम्युनिटी पे, जहाँ पे हम बात करते हैं रिगार्डिंग सेल्फ डेवलपमेंट। ओवर थिंकिंग आजकल बहुत कॉमन है, हर एक इंसान ओवर थिंक करता ही करता है। आजकल ऐसे लाइफस्टाइल ही बन गया हुआ है कि हर एक इंसान ओवर थिंक करने पे मजबूर हो जाता है। हर एक चीज़ को इतनी गहराई और इतनी बारीकी से आप कह सकते हो अंदाज़ा लगाने की कोशिश करता है जो कि कभी भी सच नहीं हो सकता। सी, आप अपने हिसाब से हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी लेके चल सकते हो एक आउटकम के रिगार्डिंग। मैंने ये चीज़ प्लान की है, मैं, अ, इतने इतने स्टेप्स हर रोज़ लूँगा और विद इन टाइम मैं कहीं ना कहीं पहुंच जाऊंगा, ठीक है। अब सोचो आप ही के जैसे कोई और इंसान है जो अपना प्लान लेके इस दुनिया में चल रहा है, ठीक है, वो भी कुछ ना कुछ कर रहा है, वो भी हर रोज छोटे छोटे स्टेप्स ले रहा है। आपका प्लान और उसका प्लान क्लैश कर रहा है, कहीं ना कहीं आउटकम्स आपके हाथ में नहीं रहेंगे, रिजल्ट आपकी एक्सपेक्टेशंस के अकॉर्डिंग नहीं आएंगे, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ जरूर गलत होगा। अगर 99% सही होगा तो 1% जरूर गलत होगा। एंड ओवर थिंकिंग इज उस 1% के बारे में सोचना। अच्छा, अगर मैं सोचती हूँ, सपोज जब मैं स्टडी भी करती थी, मुझे पता नहीं था कि मैं इतनी गहराई तक किसी चीज़ के बारे में सोचती थी। एंड जब मैं स्टडी भी करती थी मेरे को होता था ओके विद इन वन और टू आवर्स मैं एक चैप्टर ख़त्म कर लूँगी, ठीक है। सो, uh, मतलब जैसे ही आप ये चीज़ अपने आप को बोलते हो ना कि हाँ ओके मैं ये चैप्टर ख़त्म कर लूँगी एक दो घंटे में, अच्छा मेरे बारह चैप्टर्स हैं और मेरे पास तीन दिन का टाइम है, तो मैं ऐसे करूँगी कि सुबह, अ, एक चैप्टर कर लूँगी, दोपहर को एक चैप्टर कर लूँगी, शाम को एक चैप्टर कर लूँगी, रात को एक चैप्टर कर लूँगी, दो दिन में मेरा सारा सिलेबस ख़त्म हो जाएगा एंड मैं फ्री हो जाऊँगी, तीसरे दिन रिवाइज करके फोर्थ डे मैं एग्जाम देने चली जाऊँगी, ठीक है। यूजुअली हर कोई ऐसे ही प्लान करता है, बट जब तक आप उस चैप्टर्स में बैठे हो ना, ठीक है, जब तक आपको पता ना चले कौन सा चैप्टर कहाँ इंपॉर्टेंट है, किसके ऊपर ज़्यादा टाइम देने की ज़रूरत है और किसी के ऊपर कम टाइम देने की ज़रूरत है, तो आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो, ठीक है। कुछ ऐसे चैप्टर्स होते हैं जिन पे हमें बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती कि हम उन पे फोकस करें, कुछ ज़रूरत नहीं होती उनको, सिर्फ हमें एक बार ऊपर से देखना होता है एंड हमें समझ आ जाता है, ठीक है। अब ग्राफ्स वाले चैप्टर्स जो होते थे मैथ्स में, यूजुअली हम उनको ऐसे ही करते थे, ठीक है। हमने एक एक या दो दो बार क्लास में प्रैक्टिस कर ली होती थी, तो हमें ज़रूरत नहीं पड़ती थी जब एग्जाम्स आते थे कि हम उसे देखें, राइट। वैसे ही कुछ ऐसे चैप्टर्स होते थे जिनको बहुत टाइम लगता था, जिनको दो की जगह चार घंटे लग सकते हैं, लेकिन हम अपने दिमाग में पहले से ज्यूम करके बैठे हुए हैं कि हाँ इसको भी दो घंटे देना है और इसको भी दो घंटे में ही ख़त्म करना है, और अगर दो घंटे में ख़त्म नहीं हुआ तो हम, हमें नहीं आता, हमारा कॉन्फिडेंस उड़ गया, हमारी धज्जियाँ उड़ गई कॉन्फिडेंस की। ऐसा नहीं होता। You have to manage this thing. And ऐसे ही एक, एक लड़का था, 1871 की बात कर रही हूँ, ठीक है। And I read a book very long time back, it's, it's about like one and half years पहले मैंने एक बुक पढ़ी थी, how to stop worrying by Dale Carnegie. And उसमें उन्होंने बताया कि देयर वाज अ बॉय जो बहुत टेंशन में था, ठीक है, ही वॉज वेरी टेंस्ड कि मैं अपना मेडिकल एग्जाम कैसे क्लियर करूँगा, मैं uh, कैसे अपने प्रैक्टिकल एग्जामिनेशंस में अच्छे मार्क्स ला सकता हूँ, या मैं कल कैसे पास होऊँगा, ठीक है। एंड मतलब जो उसके एग्जाम्स आ रहे थे उससे रिलेटेड वो बहुत ज़्यादा टेंशन में था। उसने एक बुक उठाई, I don't remember the name of the book, and उस बुक के पहले 21 वर्ड्स जो थे उसने उस लड़के की लाइफ बदल दी। उस बुक के सिर्फ 21 वर्ड्स। एंड मैं आपको बताती हूँ, he is a very famous person. And literally जब वो उनकी डेथ हुई, अराउंड 1466 पेजेस कंपाइल किए गए just to tell their story. And उन्होंने एक लेक्चर में ये बात खुद कही कि uh, बहुत लोग ये सोचते हैं कि मेरा दिमाग जो है वो बहुत अननेचुरल uh, तरीके का है, मेरे अंदर कोई सुपर पावर है। And he denied all those things because वो 21 वर्ड्स उनके दिमाग में बैठ गए थे। And he said he is like sir, he is Sir William Osler, and he is the uh, he is one of the four founders of John Hopkins Hospital. आपने सुना होगा इन हॉस्पिटल, uh, इस हॉस्पिटल का नाम John Hopkins, and he was one of the four founders of that hospital, Sir William Osler. And वो 21 वर्ड्स क्या थे, I will just read out it for you, and uh, here it goes.
Our main business is not to see what lies dimly at a distance, but to do what lies clearly at hand. मैंने पर्सनली बहुत सारी मोटिवेशनल स्पीकर्स को सुना है, बहुत सारी मोटिवेशनल वीडियोस देखी हैं, बहुत सारी मोटिवेशनल बुक्स पढ़ी हैं, बट टू बी ऑनेस्ट मेरे लिए वो इतना काम नहीं किया। मतलब मैंने बुक्स तो नहीं पढ़ी है, बट हाँ मैंने ऑडियो बुक्स सुनी है। एंड टू बी ऑनेस्ट जब ओवर थिंकिंग चल रही होती है ना तो आपका मन कुछ भी करने को नहीं करता, मतलब कुछ भी करने को नहीं करता। आप सुबह उठते हो तो आपके शोल्डर्स इतने हैवी होते हैं, आपका आपका बॉडी ऑलरेडी इतना हैवी होता है कि आपका उठने का भी मन नहीं करता। सबसे पहला साइन तो यही है ओवर थिंकिंग एंड स्ट्रेस का। <clears throat> गले में थोड़ी सी दिक्कत है, माफ़ करना यार। जब आप सुबह उठते हो, क्या आपकी बॉडी सुबह उठते ही फ्रेश फील करती है या ऑलरेडी थकी हुई फील करती है? अगर आपकी बॉडी थकी हुई फील कर रही है सुबह उठने के बाद and you still want to be in your bed, मतलब तुम फ्रेशनेस नहीं फील कर पा रहे, that means there is something wrong with you. That means रात को बहुत देर तक ओवर थिंक करते करते आपने अपना फोन स्क्रॉल किया है। सुबह उठते ही हमारा दिमाग एकदम खाली होना चाहिए। जो रात को हम टेंशन ले रहे थे वो रात को सुबह नहीं चलनी चाहिए। सुबह हमारे कानों में कुछ भी नहीं बजना चाहिए सिवाय sound of silence. That's it. And इसके लिए मेरे लिए एक ही नुस्खा, डेल कार्नेगी की बुक से एक ही नुस्खा जो है मेरे लिए बहुत काम आया, एंड वो है डे टाइट कंपार्टमेंट्स। मतलब आप आज जियो, अभी से लेकर रात तक आप वो सब चीजें करो जो आप एक्चुअल में करना चाहते हो, ठीक है। अब कोई बोलेगा नहीं मेरे को तो बुगाटी है ना, मैंने बुगाटी की टेस्ट, मतलब मैंने बुगाटी ड्राइव करनी है, मेरे को बुगाटी खरीदनी है, मेरे को ये घर चाहिए वो चाहिए। नहीं, I am not talking about your manifestations, I am talking about your reality right now. क्या आपने अपनी रियलिटी को भी एक्सेप्ट किया हुआ है कि नहीं? सुबह से लेके शाम तक, अभी अगर आपको इस बारे में पता चल रहा है तो अभी इस वीडियो खत्म होने के बाद आप क्या करने वाले हो? ऐसी कौन सी चीज है जो आप करना चाहते हो और आपको पता है कि आपके लिए वो जरूरी भी है, लेकिन आप कर नहीं रहे because of overthinking. Just do that task first. Day tight compartments. अपने आप को कभी भी ओवर एस्टिमेट मत करो, अंडर एस्टिमेट मत करो। कोशिश करो कि तुम एक्यूरेसी के साथ अपनी कैपेबिलिटीज को मेजर कर सकते हो। सपोज अगर तुम अपने आप को बोलोगे नहीं अब तो मैंने सोच लिया है अगले <clears throat> एक हफ्ते में ही मैं दस के जी वेट लॉस करूंगा, सुबह शाम दो टाइम जिम जाऊंगा एंड हेल्थ खाना भी सिक्सटीन हंड्रेड कैलोरी से नीचे खाऊंगा और बाहर भी नहीं जाऊँगा, ना बाहर का कुछ खाऊँगा और शुगर बंद कर दूँगा। मतलब एक ही साथ इतना सब कुछ आप करने की सोच रहे सोच रहे हो, ठीक है? दो टाइम जिम, ठीक है, सिक्सटीन हंड्रेड से कैलोरी से कम खाना, बाहर का नहीं खाना, कहीं बाहर नहीं जाना, मतलब आप अपने आप को कन्फाइन कर रहे हो। आपको सच में लगता है आप ऐसा कर सकते हो? कोई नहीं कर सकता। जिस इंसान ने कल रात को पिज्जा खाया है, कल दोपहर को बर्गर खाया है और सुबह फ्रेंच फ्राइज या आलू के परांठे खाए हैं, वो एक दिन में ये चीज कभी भी नहीं बदल सकता। <clears throat> प्रोग्रेशन, डे टाइट कंपार्टमेंट्स का मतलब यहाँ पे क्या है कि आप सुबह जब उठते हो, आपको बस यही चीज देखनी है ध्यान में कि आप शाम तक क्या वो सारी चीजें कंप्लीट कर पा रहे हो जो आपको करनी है। जैसे सुबह उठ के आपको जॉगिंग जाना है, <clears throat> लेकिन कभी कभार आप लेट हो गए, आप पांच बजे जाना चाहते थे, छह बज गए, सात बज गए, तो क्या आप छह सात बजे जा रहे हो या नहीं, या आप शाम को जा रहे हो कि नहीं? मतलब आप अपनी एक्टिविटीज जो आप करना चाहते हो, ठीक है, आप पांच छह एक्टिविटीज हर रोज करना चाहते हो, ज्यादा मत लेके चलो। ये मत सोचो कि मैं हर रोज तेरह चौदह एक्टिविटीज कर लूंगी एंड मेरा देखना एक महीने में मेरा ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगा, मेरा दिमाग सही हो जाएगा, कुछ नहीं होने वाला। <clears throat> सबसे पहले तो सबसे कम कम नंबर ऑफ चीज़ों से स्टार्ट करो। जैसे सपोज uh, तुम हेल्थ कॉन्शियस हो रहे हो and you want to work out, so आप क्या कर सकते हो, इंस्टेड ऑफ सेइंग कि आज से ही सब कुछ शुरू कर दूंगा, यू कैन डू लाइक आप एक वीक का टारगेट लेके चलो। एक वीक में पहले तीन दिन I will go on running, morning I will go for run, ठीक है, इन मॉर्निंग फर्स्ट वीक में तीन दिन, बाकी के चार दिन आई विल डू योगा. आपने सिर्फ अपनी बॉडी मूव करनी है स्टार्टिंग में, ताकि आपकी बॉडी यूज टू हो जाए। आप फर्स्ट दिन ही जाके जिम में अपने आप को एग्जॉस्ट करोगे ना, तो आपकी बॉडी इतने ज्यादा क्रैम्ड हो जाएगी, आपको हर जगह बॉडी एक्स होंगे। बॉडी एक्स होने चाहिए अगर आपको मसल ग्रोथ चाहिए, बट उसका फायदा नहीं होगा, वो सिर्फ एक दिन का ही रह जाएगा, अगले दिन उठने की हिम्मत भी नहीं पड़ेगी कि जिम जा सके या ना। तो फर्स्ट वीक में थोड़ा थोड़ा like go for a twenty minute run, ठीक है, जब ट्वेंटी मिनट्स रन हो गया, आपने बाकी के चार वीक में सिर्फ दस मिनट या पंद्रह मिनट योगा कर लिया, दैट्स इट. वो भी घर पे, आपको बाहर जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आपने टाइम फिक्स नहीं करना, ठीक है, आपका जब मन करता है पूरे दिन में, जरूरी नहीं है हर रोज सुबह उठ के आपका मन करता है। अब कुछ लोग इसको आलसी वे में भी ले जाते हैं, नहीं, आपको आलसी वे में नहीं लेना, ठीक है। अगर आपको सुबह उठ के जॉगिंग जाने का या रन जाने का मन नहीं है, आप शाम को चले जाइए। ये पहला स्टेप है। अब दो वीक्स आप ऐसे ही निकालो, दो वीक्स। अगर आपको लगता है अभी भी आप यूज टू नहीं हुए, आपको ऐसा लगता है कि नहीं, अभी तक मुझे ये फीलिंग नहीं आई है कि मुझे अपनी एक्सरसाइज और बढ़ानी है, तब तक आप अगले स्टेप पे मूव मत करो। कुछ लोग बोलेंगे कि हमें प्लान करनी है अपनी लाइफ, हम जॉब कर रहे हैं, हमें अपने ओल्ड एज के बारे में सोचना है, हमें रिटायरमेंट्स के बारे में सोचना है। ठीक है, plan all those things, that और that all are very necessary. मैं ये नहीं बोल रही कि वो सब चीज़ें नेसेसरी नहीं है, बट एनजाइटी के साथ मत प्लान करो, एनजाइटी मत रखो। एनजाइटी क्या होता है, यार मैंने ऐसे करना है, अच्छा ऐसे ऐसे ऐसे, अच्छा ये होने वाला है, अच्छा अगर ऐसा हो गया तो ये हो सकता है, अगर ये हो गया फिर मेरे पास कुछ नहीं होगा, शायद मेरे पास कल को इतने पैसे भी ना रहे, अच्छा यार अगर मेरे पास पैसे नहीं होंगे मैं खाना कैसे खाऊंगी, अच्छा मैं खाना नहीं खाऊंगी मैं तो सड़कों पे आ जाऊंगी, मेरे पास तो रेंट के भी पैसे नहीं होंगे या मेरे पास घर के भी पैसे नहीं होंगे, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। ये एनजाइटी है। प्लान करो, प्लान करो, बट एनजाइटी के साथ मत करो। एनजाइटी बिल्कुल ज़ीरो, एंड उसका एक ही सिंपल सा स्टेप है, प्लान कर लिया ना तुमने। एनजाइटी भी यूजफुल होती है, ठीक है। एनजाइटी तुम्हें एक टाइप से बता देती है कि कौन कौन सी डेंजरस चीज़ें हैं जो तुम्हें अवॉइड करनी है, ठीक है, वो भी बता देती है। बट उस एनजाइटी को मन में बिठाओ मत कि यही होने वाला है। अगर तुम्हें डर लग रहा है ना कि तुम कहीं इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, तो वो तुम्हारी एक इंस्टिंक्ट भी तुम्हें बताती है, एक इंट्यूशन होती है जो तुम्हें बताती है कि यार यहाँ पे नहीं जाना चाहिए। वो सही है, वो सही है, बट उसी म, उसी डर को मन में बिठा के वही चीज़ की कामना करना कि यही होने वाला है एंड मुझे इस चीज़ से बचना है, तो तुम उस चीज़ को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहे हो। वो नहीं करना है हमें। प्लान करो बट विदाउट एंजाइटी। और जब भी दिन की शुरुआत करते हो, उठते हो, तो सिर्फ इतनी सी प्रेयर्स बोलो कि सबसे पहले तो ग्रेटफुल हो जाओ यार। लिटरली अगर तुम ये वीडियो देख रहे हो, I think so you have a whole body, ठीक है, तुम अच्छे से हो, मतलब you look good, you have good, मतलब healthy hands, healthy feet, you have a healthy body, you can literally walk on your feet. मतलब पहले तो इस चीज़ के लिए ग्रेटफुल हो जाओ कि तुम चल फिर भी सकते हो यार। और सुबह जब स्टार्ट करते हो ना, ग्रेटफुल होने के बाद सेकंड प्रेयर यही होनी चाहिए कि आज का दिन, फ्यूचर छोड़ दो, पास्ट छोड़ दो। हे भगवान, ऐसे नहीं बोलते हे भगवान कल मेरा पेपर है, आप ना प्लीज़ मेरे कल का पेपर बहुत अच्छा। अब मेरे को बताओ कितने लोग ऐसे होंगे जिन्होंने ऐसी प्रेयर की होगी स्कूल या कॉलेज टाइम में कि हमारा कल का पेपर अच्छा कर देना प्लीज़, पूरा पेपर नहीं आना चाहिए, और वो पेपर अच्छा आया हो। कभी आया वो वाला पेपर अच्छा? जिस चीज़ से हम जितना डरते हैं वो उतना ही बुरा होता जाता है। और हमें हमें हमेशा जब भी हम ऐसे प्रेयर करते थे कि वो चीज़ अच्छी हो, वो हमेशा बुरी ही निकलती है।
क्योंकि हमारे मन में डर होता है ना एंड लॉ ऑफ़ अट्रैक्शन बोलता है, चाहे तुम अच्छा सोच रहे हो, चाहे बुरा सोच रहे हो, जो भी तुम्हारे इमोशंस है, मेरा काम है उस चीज़ को रिफ्लेक्ट करना तुम्हारी रियलिटी में। तो वो उससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। तुम आज बोलो कि आज का दिन मेरा ऐसा जाए कि अगर जैसे कल तुम्हारा एग्ज़ाम है और तुम डर रहे हो तो तुम ऐसे बोलो कि आज का दिन मेरा इतना शान जाए, ये मतलब अगर तुम जैसे भी प्रेयर बोलते हो तो ये चीज़ मांगो कि मेरा आज का दिन अच्छा जाए। जो भी चीज़ मैं करना चाहता हूँ, जिससे भी रिलेटेड मुझे थोड़ी सी वरी है या टेंशन है, मैं उस चीज़ को कंप्लीट कर पाऊँ आज। धीरे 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 धीरे। मतलब ये बहुत लोगों ने द सीक्रेट मूवी देखी होगी और मैंने भी ये लास्ट ईयर नवंबर या दिसंबर में देखी थी। उसका लिंक मैं आप सबको दे सकती हूँ एंड वो नीचे मेंशन होगा, आप देख सकते हैं। उसमें बोला हुआ है कि अगर आप एक एक सेक्शन है जहाँ पे एक इंसान इसके बारे में बता रहा है, आप ओवर थिंक मत कीजिए। एंड उसने इसका बहुत अच्छा एग्ज़ाम्पल दिया। जैसे रात है, बहुत काली रात है एंड एक रोड है जिसके आसपास कोई स्ट्रीट लाइट्स नहीं है, ठीक है? बट आपके पास कार है एंड उसकी हेडलाइट्स हैं। तो कार की हेडलाइट्स आपको सिर्फ़ दस फीट आगे तक का रोड दिखाती है है ना? सिर्फ़ दस फीट आगे तक का रोड दिखाती है। एंड आपने एक स्टेट से दूसरी स्टेट जाना है। आप रात को सिर्फ़ उस दस फीट को देख देख के आप एक जगह से दूसरी जगह पहुँच सकते हो घने अंधेरे में भी। वैसे ही हमें सिर्फ़ आगे का देखना है, जो हमारे एकदम सामने है, जो अभी चीज हम बदल सकते हैं, ना कि वो चीज जो हमसे बहुत दूर है और हम उसी के बारे में सोच सोच के अपने आप को परेशान करते जा रहे हैं। जस्ट बी द कार जिसकी हेडलाइट्स हैं और जिसे सिर्फ दस फीट दूर तक का दिखता है, एंड वही वाले टास्क करने हैं हमने, बस that's it, that's it. And I mention that movie down below, उसको जरूर देखना। Literally it shifted something in me and मैं बहुत क्लियर होगी what I wanted in my life. And seriously these things works. आप अगर ओवर थिंकर हैं तो आप समझ सकते हैं कि सिर्फ दस फीट आगे तक का देखने से आपका अटेंशन, जो आगे की सोच है, जो आगे के थॉट्स हैं, वो कैसे कट ऑफ हो जाता है एंड सिर्फ फोकस उसी चीज पे रह जाता है जो एक्चुअल में इंपॉर्टेंट है। So try this out and let me know in the comment section. And that's all for today, and I'll see you in the next video. Bye.